सालों के लंबे इंतजार के बाद आखिरकार रफैल जेट भारत में आ चुके हैं भारत को मिलने वाले 36 रफैल जेट में से 5 जेट भारत आ चुके हैं और बाकी के बचे जेट भी 2022 तक भारत को मिलने वाले हैं इसे भारत की सैने शक्ती में बड़ा इजाफा हुआ है मगर कॉ को अभी भी इस टील से संतुष्टी नहीं हुई राहूल गांधी ने एक ट्वीट करते हुए रफाल मिलने पर एर फोर्स को बधाई तो दी मगर साथ ही बीजेपी से सवाल भी कर डाले राहूल ने रफाल की कीमत पर फिर से सवाल उठाए हैं कि 526 करोड की एक जेट को 1670 करो की डील क्यों दे दी गए आपको बता दे कि कॉंग्रेस बीजेपी पर रफाल डील में स्कैम करने के इलजाम लगा चुका है कई बार बीजेपी को इस मुद्दे पर खेरा जा चुका है कॉंग्रेस के इन सवालों का हारा की बीजेपी पहले ही जवाब दे चुकी है रफाल और बाकी का काम भारत करता जो बड़ी कीमत डेसाल्ट मांग रहा था वो सिर्फ 18 जहाजों की थी बाकी के 156 में से 108 जहाजों को भारत में बनने वाले थे जिसके लिए अलग से खर्चा पड़ता इसलिए कॉंग्रिस की डील एवरेज के हिसाब से कम बढ़ रही थी मगर नई डील में भारत को 36 उड़ान भरने को तयार वेपनाइज्ड यानि के हथ्यारों से लेस जेट मिल रहे हैं और इसी कीमत में डेसाल्ट एंजहाजों के लिए हथ्यार, मेंटेनस, मौनिफिकेशन, आफसेट और इंशोरिस भी दे रहा है जिसके कारण ने जेट्स की की कीमत पहले से जादा है और तोनों सरकारों के करार के पीच लगभग 10 साल का बड़ा अंतर भी है इसके रावा 126 की बजाए 36 चैट खरीदने के सवाल पर भी NDA साफ कर चुका है कि सेना को सिर्फ ओडने की स्थिति में 36 विमान चाहिए थे इसलिए सिर्फ 36 विमानों का करना चाहता है खुड डिसॉल्ट ने अने लंबानी को चुना है 30,000 करोड के आफसेट समझोते में अने लंबानी की कमपनी के इलावा डिसॉल्ट ने समझोते के लिए और भी बहुत सारी कमपनियों को चुना है अने लंबानी की कमपनी लगभग 800 करोड के करार में ही शाम मगर NDA ये दावा करता रहा है कि ये डील UPA की प्रस्तावित कीगे डील से जादा किफाईती है सूसरों कीमा ने तो UPA जो डील टसॉल्ट के साथ कर रहा था वो कभी फाइनल ही नहीं हो पाई थी यानि रफाल की जो कीमत UPA अक्सर बताता रहा है उस कीमत के साथ डसॉल्ट ने कभी कोई डील फाइनल ही नहीं की इसका सिर्फ प्रस्ताव रखा गया था जिसे बाद में NDA ने बदल दिया था प्यूरो रिपोर्ट प्रूस कूप